नमस्कार दोस्तों दोस्तों Bbs for footing footing के लिए बार बेंडिंग शेड्यूल कैसे बनवाना है वो हम इस वीडियो में देखेंगे। इसी तरह के बीबीएस के बारे में और भी वीडियोस में आपके लिए लाने वाला हूँ, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो में देखेंगे, ये जो हमारा वीडियो है वो पहला पार्ट है बीबीएस का। तो इस वीडियो में देखने वाले हैं आपको footing के लिए bbs kaise निकालना है। तो चलिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले आपके पास जो है footing के साइजेस होने बहुत ही ज़रूरी है।
तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये हमारा footing है जो कि footing का प्लान है और ये हमारा footing का सेक्शन है। ओके, तो हमारा footing का जो साइज़ है, साइज़ जो है वो है चार फीट बाय चार फीट। ओके, दोनों जो साइड है वो सेम ही है, चार फीट बाय चार फीट में। और याद रखिएगा, जब भी आप bbs निकालते हो तो हमारे पास जो डायमेंशंस है वो एम एम में होने बहुत ही ज़रूरी है। एम एम में आप कन्वर्ट कीजिएगा इसे। तो हमारा जो डायमेंशंस है वो है बारह सौ बाय बारह सौ एम एम। ओके, तो अब हमें क्या करना है, जो इसमें बार यूज़ किए हैं उसका लेंथ निकालना है। तो आपको समझ में आया होगा, हमारा जो footing का जो साइज़ है वो है बारह सौ एम एम टोटल। तो हमें क्या करना है, इसमें जो बार है उसका लेंथ निकालना है, इस बार का हमें लेंथ निकालना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो बारह सौ है उसमें यहाँ पे जो कवर दिया जाता है इस साइड में और इस साइड में कवर दिया जाता है वो हमें माइनस करना है। तो हमें आसानी से यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस मिलेगा। तो यहाँ पे जो कवर दिया जाता है वो दिया जाता है पचास एम एम, जो footing के लिए आपको वहाँ पे कवर दिया जाता है। तो देखिएगा, जो भी हमारा टोटल लेंथ है कितना है, वो है लेंथ ऑफ बार, वो हमें निकालना है। तो टोटल जो हमारा लेंथ है वो है बारह सौ एम एम, उसमें से हमें माइनस क्या करना है, इधर का पचास एम एम और इधर का पचास एम एम, सौ एम एम हमें वहाँ पे माइनस करना है। तो हमें वहाँ पे जो आंसर मिला वो मिला ग्यारह सौ एम एम। ये रहा हमारा यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस। ओके, और उसके बाद ये जो हमारा यल है उसका लेंथ हमें अभी निकालना है। ओके, तो यल जो होता है नॉर्मली वो होता है डेढ़ सौ एम एम, यानी सिक्स इंची यल होता है। तो हमें वो उसमें ऐड करना है। तो क्या करेंगे हम, हमारा जो पहला आंसर आया है वो लेंथ है पहला ग्यारह सौ, ग्यारह सौ प्लस ये डेढ़ सौ और ये डेढ़ सौ यानी कितना हुआ, डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ, हमें आंसर कितना मिला, चौदह सौ एम एम। यह हो गया हमारा टोटल बार का लेंथ। ये चीज़ आपको याद रखनी है, इस तरह से आपको बार का जो है वो लेंथ निकालना है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, हमारा जो footing है उसमें चौदह सौ एम एम साइज़ के कितने बार लगने वाले हैं वो हमें निकालना है। देखिएगा यह हमारा टोटल जो डिस्टेंस है वो बारह सौ एम एम है। ओके, तो हमें क्या करना है, नंबर ऑफ बार निकालने हैं, number of bar in footing. एक बार जो है वो चौदह सौ एम एम का है, ये देखिएगा इस तरह के अलग अलग जो बार दिख रहे हैं आपको, इसमें का एक बार जो है वो चौदह सौ एम एम का है। इसी तरह के कितने बार है वो कैसे निकालना है वो हम देखेंगे। तो हमारा जो टोटल जो footing का साइज़ है वो है बारह सौ। ओके, ये तो चीज़ आपको पता है। हम अब क्या करेंगे, हमारा जो दो बार के बीच का डिस्टेंस कितना है, दो बार के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है वो हमें पता होना बहुत ही ज़रूरी है। उसे सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस बोलते हैं। नॉर्मली जो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस जो होता है वो होता है छः इंची यानी डेढ़ सौ एम एम। ओके, डेढ़ सौ एम एम हमारा जो है बीच का, दो बार के बीच का डिस्टेंस है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस। तो हमारा जो टोटल लेंथ कितना है वो है बारह सौ एम एम। तो हमें क्या करना है, सिंपल से बारह सौ को डिवाइड करना है डेढ़ सौ से। ओके, बारह सौ को डेढ़ से डिवाइड करना है, तो हमें देखिएगा बारह सौ डिवाइडेड बाय वन फिफ्टी, तो हमें जो आंसर मिलेगा वो मिलेगा एट, यानी हमारा जो इस साइड में एट बार है और इस साइड में एट बार। ओके, दोनों साइड में हमारे बार है, देख रहे हैं आप यहाँ पे इस तरह से दोनों साइड में बार होते हैं, तो एट बार वहाँ पे हमें मिले एक साइड में, और दूसरे साइड में हमारे जो दिखेंगे वो रहेंगे एट बार, उसी तरह एट बार, यानी टोटल बार जो हमारे हो गए footing में वो हो गए सोलह बार, जो कि चौदह सौ एम एम के। ओके, तो इस तरह से आपको बार कितने हैं वो निकालना है। तो चलिए सबसे पहले हम बार का जो लेंथ है वो कितना है वो निकालेंगे। देखिएगा यहाँ पे हमारे पास सोलह बार है जो कि चौदह सौ एम एम के हैं। ओके, जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया सोलह बार है टोटल बार हमारे footing में, जो हमारा footing है इसमें सोलह बार है और जो कि चौदह सौ एम एम के हैं। तो हमें क्या करना है, टोटल जो है लेंथ निकालना है बार का। तो देखेंगे कैसे निकालते हैं। हमें सोलह बार इंटू चौदह सौ करना है, तो हमें जो आंसर मिला वो मिला बाईस हज़ार चार सौ एम एम। ये जो हमारा लेंथ है वो एम एम में है, उसे हमें कन्वर्ट करना है मीटर में। तो मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना है, सिंपल सा इसे वन थाउजेंड से डिवाइड करना है। तो हमें जो वहाँ पे आंसर मिलेगा वो देखेंगे डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड। ओके, तो हमारा जो बार का लेंथ हुआ टोटल बाईस पॉइंट चार मीटर। मीटर में हमें यहाँ पे जो बार का है वो लेंथ मिला। तो अब हम क्या करेंगे, हमें जो बार का है वेट निकालना है। हमारा जो बार है वो कितना वेट रहेगा footing के लिए, कितना केजी हमें बार लगेगा वो निकालना है। तो हम देखेंगे weight of bar. Weight of bar कैसे निकालेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो भी हम footing के लिए बार यूज़ करने वाले हैं वो है बारह एम एम का। ओके, हमारे पास बाईस पॉइंट चार एम एम बार है जो कि बारह एम एम का है। तो हमें इसका वेट निकालना है। बाईस एम एम का जो बार है, बाईस पॉइंट चार एम एम का बार का वेट हमें निकालना है। तो मैं बता देता हूँ आपको, एक मीटर का जो बार होता है बारह एम एम का, उसका जो वेट होता है वो होता है zero point eight eight nine. इतना हमारा बारह एम एम का एक मीटर का जो बार है उसका वेट होता है। वो कैसे निकाला जाता है समझ लीजिएगा, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक फॉर्मूला है, जो भी हमारा डायमीटर है D square divided by one sixty two, ये फॉर्मूला है। इसका हेल्प के हिसाब से आप जो बार है उसका वेट निकाल सकते हैं। देखिएगा डी स्क्वायर हम देखेंगे बारह D square divided by one sixty two, तो देख लेते हैं हम वहाँ पे हमें कैंसर कितना मिलता है। Twelve square divided by one sixty two, तो हमें जो आंसर मिलता है देखिएगा zero point eight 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 यानी zero point eight nine. Okay, ये जो हमारा वेट है बार का, जो कि एक मीटर के बार का वेट है। ओके, तो एक मीटर के बार का आपको वेट पता चल गया, तो आपको आसानी से निकालना चाहिए कि बाईस मीटर के लिए आपको कितना वेट रहेगा। तो हमें सिंपल सा क्या करना है, बाईस point four into zero point eight nine. Okay, तो देख लेते हैं कितना आता है, and four into zero point eight nine. Okay, nineteen point ninety three जो कि केजी है हमारा। इतना steel हमें वहाँ पे footing के लिए लगने वाला है, यानी लगभग बीस केजी वहाँ पे हमें Steel footing के लिए लगेगा। ओके, इस तरह से आपको वहाँ पे निकालना है। दूसरी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ये हो गया हमारा steel का वेट। तो हमें बार कितने लगेंगे, जो footing के लिए बार कितने लगेंगे, कितने भी साइज़ का बार होगा उसका जो लंबाई होता है वो होता है बारह मीटर। ओके, तो याद रखिएगा हमारे पास जो बार का लेंथ है वो है बाईस पॉइंट चार। तो हमें बार कितने लगेंगे वो निकालना है, नंबर ऑफ बार्स। ओके, तो बाईस पॉइंट चार हमारे पास लंबाई है और हमारा जो एक बार है उसकी लंबाई होती है बारह मीटर। तो सिंपल सा उसे हमें क्या करना है, डिवाइड करना है बारह से। तो हमें क्या मिलेगा वहाँ पे, जो बार है वो कितने लगेंगे वो हम आसानी से निकालेंगे। बाईस पॉइंट चार भागिले बारह। ओके, तो यहाँ पे हमें वन पॉइंट एटी सिक्स बार लगेंगे, जो कि नंबर ऑफ बार है, यानी लगभग दो बार वहाँ पे आपको लगेंगे footing के लिए, एक footing के लिए दो बार लगेंगे। ओके, तो आपको समझ में आया होगा। तो अब हम देखेंगे उसका जो बार बेंडिंग शेड्यूल है वो हमने वो भी बनवाया हुआ है। देखिएगा आप यहाँ पे बार बेंडिंग शेड्यूल वहाँ पे बनवाया हुआ है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहला जो है डिस्क्रिप्शन वो है footing का बार है हमारा। उसके बाद शेप ऑफ बार, बार का जो शेप है वो क्या है वो यहाँ पे देख सकते हैं। Footing के लिए इस तरह से शेप होता है बार का। उसके बाद जो बार है उसमें देखिएगा स्पेसिंग, जो स्पेसिंग कितना दिया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो हमारा है डेढ़ सौ एम एम ये स्पेसिंग है, उसे स्पेसिंग बोलते हैं। तो हमारा जो स्पेसिंग है वो कितना है वो देख सकते हैं आप, वो है डेढ़ सौ एम एम। ओके, उसके बाद डाई ऑफ बार, यानी कितने एम एम का बार वहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं, वो है बारह एम एम का। उसके बाद है हमारा नंबर ऑफ बार, वहाँ पे हमें बार कितने लगे, आठ बार लगे, जो कि एक रो में। उसी तरह दूसरे रो में आठ बार, इन्हें दोनों में लगे हुए सोलह बार। ओके, उसके बाद जो हमारा कटिंग लेंथ है, टोटल कटिंग लेंथ जो है वो कितना है, टोटल जो बार का लेंथ हमें लगेगा वो है बाईस पॉइंट चार मीटर। उसके बाद हमारा जो बार का वेट है वो कितना है, जो कि हमारा एक footing है, उसके लिए बीस के जी वहाँ पे हमें बार लगेगा। ओके, इस तरह से आपको वहाँ पे बार बेंडिंग शेड्यूल बनवाना है footing का।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों बीबीएस का जो शेड्यूल है वो आपको footing के लिए कैसे बनवाना है वो अच्छी तरह से समझ में आया होगा। इसी तरह के civil related, construction related videos मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहते हैं। तो ये दोस्तों, यदि आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन भी दबा दीजिएगा, ताकि इसी तरह के जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं आपके लिए लाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही।
मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।